Hello friends, welcome to my YouTube channel. Guys, ICAR technician का 28 फरवरी का फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम हो गया है दोस्तों। तो फ़र्स्ट शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उन्हीं क्वेश्चन पेपर पे डिस्कस करेंगे कि इनमें कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए, वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकन होगा उसको भी दबा लें, इससे आने सारी नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी।
तो दोस्तों देखिए ICAR का जो पहले शिफ्ट का आज पेपर हुआ है उसके कुछ क्वेश्चन मिले हैं जो कि आज पूछे गए हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी जरूर दबा लें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो गाइस देखिए पहला क्वेश्चन आज के सेशन का है। एक क्वेश्चन आया था कि मानस वन जीव अभयारण्य जो है वो कहाँ पर स्थित है, भारत के किस राज्य में स्थित है? तो मानस वन्य जीव अभयारण्य ये स्थित है भारत के असम प्रांत में। कहाँ पर स्थित है? असम में। एक क्वेश्चन आया था कि आरबीसी का जो जीवन काल है वो कितना होता है? आरबीसी मतलब रेड ब्लड सेल्स, ये होता है फुल फॉर्म। इसका जीवन काल जो होता है वो टोटल होता है 120 डेज, 120 दिन का होता है। एक क्वेश्चन था कि विटामिन डी का जो केमिकल नेम होता है वो क्या होता है? तो विटामिन डी का केमिकल नेम होता है कैल्सीफेरॉल। तो गाइस देखिए सारे विटामिन से क्वेश्चन आगे आने वाले वीडियो में मैं आप करवा दूंगा। एक वीडियो में एक आता है कि विटामिन ए का केमिकल नेम क्या होता है, ये भी पूछा जा सकता है आने वाले शिफ्ट में। तो ये होता है रेटिनॉल। विटामिन वी, इसका केमिकल नेम क्या होता है? थाइमिन। क्या होता है? थाइमिन। और विटामिन सी का ये होता है ascorbic acid, ascorbic acid. Vitamin D का बता दिया। और विटामिन ई की अगर बात करें तो इसका क्या होता है आपको कमेंट करके बताना है। और बहुत सारे ऐसे केमिकल नेम हैं जो कि मैं आने वाले वीडियो में सारे के सारे विटामिन के केमिकल नेम प्रोवाइड करवा दूंगा। एक क्वेश्चन गाइस आया था कि पैन, पैन का पूर्ण रूप क्या होता है? तो पैन का पूर्ण रूप होता है पराक्सी एसिटिल नाइट्रेट। क्या होता है? पराक्सी एसिटिल नाइट्रेट। एक क्वेश्चन आपका इस मंदिर से था कि चतुर्भुज मंदिर जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो देखिए चतुर्भुज मंदिर ये स्थित है भारत के मध्य प्रदेश में। कहाँ पर स्थित है? एमपी में।
एक क्वेश्चन गाइस आपका इस तरीके से था कि एलपीजी सिलेंडर आपने नाम सुना होगा, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, ये इसका पूर्ण नाम होता है। गैस सिलेंडरों में कौन सी गैसों का मिश्रण होता है? तो ये इसमें होती है प्रोपेन व ब्यूटेन। एक क्वेश्चन था कि भूटान के प्रधानमंत्री का नाम बताओ या भूटान के पीएम का नाम बताओ, ऐसा क्वेश्चन था। तो ये है लियोन चेन। क्या हो जाएगा? लियोन लिख देते हैं, लियोन चेन। लॉफिंग गैस जिसको कहते हैं हंसाने वाली गैस, इनमें से कौन सी है? तो इसका केमिकल फार्मूला पूछा गया था, ये हो जाएगा N two O, nitrous oxide. Guys देखिए एक क्वेश्चन था, आईसीएआर की स्थापना किस वर्ष हुई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आईसीएआर की स्थापना हुई थी 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को। एक क्वेश्चन था, आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो आयोडीन की कमी से जो रोग होता है वो हो जाएगा आपका घेंगा। कौन सा हो जाएगा? घेंगा। एक क्वेश्चन था आपका, हाइड्रोजन की खोज किसने की? तो हाइड्रोजन की खोज की थी हेनरी कैवेंडिश ने। हाइड्रोजन की खोज किसने की थी? हेनरी कैवेंडिश ने। एक क्वेश्चन था कि मार्स गैस का जो दूसरा नाम है वो क्या है? तो सभी लोग जानते होंगे कि मार्स गैस का दूसरा रूप, दूसरा नाम क्या है? मेथेन। इसका मेथेन का फार्मूला होता है सी एच फोर। एक क्वेश्चन था, एम आर आई का पूर्ण रूप क्या है? तो एम आर आई का पूर्ण रूप होता है मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। अगला है क्वेश्चन, मेंढक का वैज्ञानिक नाम पूछा गया था। तो गाइस देखिए मेंढक का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो मेंढक का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा राना टिग्रीना। क्या हो जाएगा? राना ट्रिग ट्रिग्रीना। एक गाइस अनुच्छेद 21 से आया था, आर्टिकल 21 जो 21 है वो किससे संबंधित है? तो इसमें देखिए जीवन जीने के अधिकार को लिया गया आर्टिकल 21। एक क्वेश्चन था, यूरिया का रासायनिक सूत्र बताइए। तो यूरिया का रासायनिक सूत्र क्या होगा? C H four N two O. तो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन गाइस कर लेते हैं, जैसे कि विटामिन ए। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन ए की कमी से रोग जो होता है वो होता है रतौंधी। और विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? ये होता है बेरी बेरी। और विटामिन सी की अगर बात करें तो विटामिन सी की कमी से रोग कौन सा होता है? स्कर्वी। और विटामिन डी की कमी से रिकेटस होता है। क्या होता है? रिकेटस। और गाइस देखिए अभ्यारण्य से क्वेश्चन आया था, तो एक डांस से भी आ सकता है, जैसे कि गिद्दा, आपने नाम सुना होगा, गिद्दा कहाँ का लोकप्रिय नृत्य है? तो ये हो जाएगा पंजाब। और एक इसके साथ साथ भांगड़ा भी है। और गाइस देखिए बिहू कहाँ का नृत्य है? तो बिहू आपका हो जाएगा असम का। ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि मैंने आपको करवा दिए हैं। अगर आपको वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.